नमस्कार मित्रो आज हम बात करेंगे ब्रम्ह और भ्रम की दर्मसूत्र की सीरीज में लगातार हम उस पर ब्रम्ह परमात्मा का चंतन कर रहे हैं धर्म और अध्यात्म के गुढ रहस्यों को समझने की कोशिश कर रहे हैं वास्ताओं में गुढ कुछ भी नहीं है लेकिन गुढ का स्तित्व तब तक है तब तक परमसत्य रहस्य में है जब तक हम उस तक पहुँच नहीं जाते हैं परमसत्य तक पहुँचना यूँ तो बहुत कठिन है लेकिन कठिन होते हुए भी वो बहुत आसान भी है तो आज हम ब्रह्म और भ्रह्म दोनों में भेद करने की कोशिश करेंगे कहा जाता है कि ब्रह्म से पहले हमेशा ब्रह्म आता है लेकिन हम कैसे पहचानेंगे कि जिसे हम ब्रह्म मान रहे हैं वो वास्तव में एक ब्रह्म है क्योंकि हमारी बुद्धी इतनी प्रकर नहीं है हमारी शमताएं सीमित हैं हम कैसे पहचानेंगे कि हम वास्तविक सत्य तक पहाँच गए हैं देखे, मानव का मन बहुत शक्तिशाली है और मन अनेक तरह के खेल निर्मित करता है मन के अनेक स्तर है साथ लेयर्स के बाद सत्य रूपी परब्रम्ह परमात्मा तक पहुँचा जा सकता है सत्य एक है, परब्रम्ह परमात्मा एक है, वो अकरता है वो आकार और निराकार से परे है परशब्द इसलिए लगा है कि वो सबसे परे है जो सबसे परे है, वो हमारे मन की सीमाओं से भी परे है तो जो भी कुछ हमारे मन की सीमाओं के अंतरगरत आता है वो सब भ्रम कहलाता है और जब हम मन से पार पहुँच जाते हैं तो फिर हम परब्रम हमें स्थापित हो जाते हैं फिर मन नहीं रहता फिर मन के खेल भी खत्म हो जाते हैं और उसी को सत्य का साक्षाटकार कहते हैं तो मित्रो भ्रम को कैसे डिटर्माइन किया जाए क्योंकि हमारी यात्रा मन से ही शुरू होती है और मन पर ही खत्म हो जाती है और जो भी साधनाएं हम करते हैं मन के स्तर पर ही करते हैं मन है तभी तो साधनाएं हैं बहुत कठिन और जटिल ये सवाल है कि आखिर कैसे हम मन के पार पहुँचें क्योंकि हम मन ही है मन ही मन ही मनुष्य है अब कोई व्यक्ति खुद से पार कैसे पहुँच सकता है मित्रो निश्यत रूप से हम अपने मन के पार इतनी आसानी से नहीं पहुँच सकते लेकिन पहुचना इतना कठिन भी नहीं है धीरे धीरे इन सूत्रों से हम उन रहस्यों को जानने की तरफ आगे बढ़ेंगे जो वास्तों में हमें परमसत्य तक ले जा सके हैं तो मन के इस्तर पर हमारा साक्षातकार ब्रह्म से नहीं ब्रह्म से होता है वास्तों में मन के इस्तर पर सबसे पहले साधना होती है शरीर की जब शरीर की साधना होती है तो अन्नमय ब्रह्म के दर्शन होते हैं अन्नमय ब्रह्म यानि इस्थूल ब्रह्म जो इस्थूल स्वरूप में जो आकरतियां हैं आकार हैं उस स्वरूप में ब्रह्म हमें दिखाई देता है लेकिन ये वास्तों में ब्रह्म नहीं है ये समय के अंतरगत परिवर्तन शील ब्रह्म की इस्थूल सकता है ये भी कोई छोटी मोटी बात नहीं है कि हम ब्रम्भ के भ्रम्मय इस्थूल शरीर का दर्शन कर लें हाला कि ये इस्थूल शरीर भी माया है जने हम विभिन स्वरूपों में देखते हैं अपने मन के स्तर पर विभन आकरतियों में देखते हैं वो सब वास्तों में अन्यमाय ब्रह्म है ठीक है हमने एक रास्ता एक पाईदान तो क्रॉस किया हम इस्थूल शरीर तक ही पहुँचे ब्रह्म के उस माया मै लीला मै शरीर तक पहुँचे जो ब्रह्म के विभन स्वरूपों के अंतर गताते हैं इससे आगे हम बढ़ते हैं तो ब्रह्म के प्राण में स्वरूप के दर्शन होते हैं ब्रह्म का प्राण सर्वत्र व्याप्त है और उसी प्राण से हमारा जीवन चल रहा है तो शरीर जिस प्राण से चल रहा है उस प्राण में ब्रह्म के स्वरूप के दर्शन दूसरे पायदान पर होते हैं उसका अनुभव होता है उसका एहसास होता है उसका रियलाइजेशन होता है कि हम वास्तों में ब्रह्म की प्राण में सत्ता है इससे आगे जब हम पहुंशते हैं तो ब्रह्म के मन से हमारा साक्षातकार होता है इसको ब्रह्म का मनुमय शरीर कहते है उसी का सुक्ष्म रूप हमारे अंदर भी मौजूद होता है तो जब ब्रह्म के मन से हम मिलते हैं तो भी ये ब्रह्म ही होता है लेकिन ये भी छोटी मोटी स्टेज नहीं है ब्रम्ह के मन के भी कई इस्तर है वो इस्तर हमारे अंदर भी देखने को मिलते हैं चेतन, अवचेतन, अचेतन समुचेतन, समुचेतन, ब्रम्हचेतन, ब्रम्हचेतन, परब्रम्हचेतन ऐसे अनेक इस तरों की चर्चा की जाती है तो साधना के तीसरे पायदान पर हमें ब्रम्ह के मनों में शरीर का दर्शन होता है ये ब्रम्हन्ड भी एक मन ही है जैसे मनुष्य एक individual mind है वैसे ही ये जो यूनिवर्स है ये यूनिवर्सल mind है उस collective universal mind के अंतरगत हमारा mind आता है, वास्तों में हमारा mind हमारे आसपास के mind का एक समुच्च भर है, एक समुच्च मात्र है, तो मनुमय शरीर का साक्षातकार, ब्रह्म का मनुमय दर्शन, ब्रह्म के मन से मिलन, ये भी एक अवस्था है, लेकिन ये भी पूर्ण सत्य नहीं है, इसके आगे हम यदि चलते हैं, तो हमें ब्रह्म के विज्ञानमे कोश के, विज्ञानमे शरीर के दर्शन होते हैं, उस विज्ञानमे शरीर के दर्शन से, उस विज्ञानमे सुरूप के दर्शन से हमें पता चलता है, कि स्रश्टी के रचना का विधान क्या है, उसका सुरूप के दर्शन के बाद हम पहुंचते हैं ब्रम्ह के आनंदमे सुरूप में ब्रम्ह का आनंदमे सुरूप भी बहुत अदभुद है कोई व्यक्ति वहां तक भी पहुंच जाए तो बहुत बड़ी बात है लेकिन वो आनंद में सुरूप भी भ्रहम ही है वो भी वास्तों में भ्रहम नहीं है लेकिन उस सुरूप तक हम पहुंच जाएं उसका साक्षातकार हो जाए उसका रियलाइजेशन हो जाए उसकी अनुभूती हो जाए उसका ज्यान हो जाए ये भी एक साधारन मनुश्य के ल स्वरूप के बाद हम पहुंचते हैं ब्रह्म के चित्त मैं स्वरूप में वास्तों में ब्रह्म का चित्त मैं स्वरूप ब्रह्म की उपस्थती के कारण निर्मित होता है और उसी चित्त से यह संसार प्रकट होता है संसार का स्रजन पालन और संगहार होता है उस परब्रम्ह परमात्मा की माजूदगी के कारण उसकी उपस्थिती के कारण स्वभाविक रूप से चित्त की उपस्थिती हो जाती है चित्त का प्रादुर भाव हो जाता है उस परब्रम्ह परमेश्वर के सागर में जीवन स्वता ही हिलोरे लेने लगता है वो निर्मित नहीं करता वो बनाता नहीं लेकिन उसकी मौजूदगी परियाप्त है बनने के लिए और जब कोई चीज बनती है तो अपने आप उसके पालन की विवस्था हो जाती है और पालन होने के साथ-साथ कोई भी चीज इस्थाई नहीं होती इसलिए संगहार रूपी महेश का निर्मान भी हो जाता है। तो उस सदाशिव से उस परमशिव से पैदा हुए ब्रह्मा, विश्णु महेश, श्रजन, पालन और संगहार की शक्ति निशित रूप से ब्रह्मा की ही तीन सत्ताएं हैं। ब्रह्मा की उपस्तिती में मौजूद हो जाती है। और ब्रह्मा के विज्ञानमे सुरूप के बाद हम पहुंचते हैं ब्रह्मा के सत्यमे सुरूप में जो ब्रह्मा का वास्तविक सुरूप है। और उस सत्य सुरूप में यदि हम इस्थापित हो गए क्योंकि वहां तक पहुँचने में हम स्वयम नहीं रह जाते हैं हम स्वयम से परे हो जाते हैं मैं खत्म हो जाता है मैं की सत्ता समाप्त हो जाती है और उस वक्त ब्रह्म की सत्ता सत्य एक मात्र वही मौजूद रहता है तो इसी को हम ब्रह्म के सत्य सुरूप ब्रह्म के वास्त्रिक सुरूप का दर्शन कहते हैं और वास्तव में वो सत्य सुरूप ब्रह्म नहीं है वही सत्य है बाकि जितने भी सुरूप हैं वो ब्रह्म है क्योंकि वो परिवर्टन शीर है मित्रु आज इतना ही आगे फिर इस विशे पर चर्चा करेंगे अपने धर्मसूत्र को आगे बढ़ाएंगे बहुत बहुत धन्य बाद नमस्कुर्ट